नमस्ते दोस्तों, आज हम moong dal की बड़ी बना रहे हैं। आप लोग घर बैठे ऑर्डर कर सकते हैं। बहुत शुद्ध तरीके से बनाते हैं। बनाने का तरीका बिल्कुल देसी रहता है, जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। जिन लोगों ने मंगाया है उनको बहुत ज़्यादा पसंद आया, उनको बहुत बहुत धन्यवाद। पहले सबसे पहले moong dal लेनी है और अच्छी क्वालिटी की दाल लेना है, तभी बढ़िया बढ़िया सी फूलती है और अच्छी बनती है। बिना कुछ डाले ही बहुत अच्छे से फूलती हैं, बढ़िया। रात भर भिगो देना है दाल को, अब पाँच छः पानी से धो लेना है। धोना बहुत ज़रूरी रहता है क्योंकि थोड़ी सी डस्ट रहती है, तो उसको साफ़ कर लेना है। जब अच्छे से साफ़ कर लेना है तब इसको पीस लेना है। अब मिक्सर जार में पीस लेते हैं। पहले तो सिलबट्टे में पीसते थे, लेकिन बहुत ज़्यादा दाल रहती तो बहुत टाइम लगता है, हाथ में दर्द होने लगता है। अब हल्का सा पानी डाल के पीस लेना, ऐसे भी पीस सकते हैं, लेकिन एक दो चम्मच पानी डालने से बहुत जल्दी पिस जाता है। और थोड़ा सा दरदरा ही पीसना है, बहुत महीन नहीं करना है और बहुत आसानी से पिस जाती है। आप लोग घर बैठे आर्डर कर सकते हैं। इसकी सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है और जो भी आर्डर देता है तभी हम बनाते हैं, क्योंकि हम ताज़ी बना के देते हैं, रखते नहीं हैं। और अपने हिसाब से मसाले भी डलवा सकते हैं और रीजनल प्राइस में देते हैं, जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत ज़्यादा प्राइस नहीं रहता है हमारी बड़ियों का। जो लोग मंगाते हैं उनको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। जिन बहनों ने मंगाया उनको बहुत ज़्यादा पसंद आई है, फिर आर्डर करती हैं, लेकिन हम बना के नहीं रखते हैं। जब कोई कहता है तो बना देते हैं। तो ताज़ा सामान देने में अच्छा लगता है, दिल को सुकून मिलता है। ऐसे बासी सामान देने में अच्छा नहीं लगता है। इसलिए धूप खुलने लगी है तो इसलिए बना रहे हैं इस समय। अब मसाला पीस लेना। मसाले में अजवाइन है, काली मिर्च है, जीरा है, धनिया है, सूखी लाल मिर्च है। इनको हल्का सा भून लेना है क्योंकि मॉइस्चर रहता है, भुन जाता है तो मसाला में टेस्ट आ जाता है। हल्का सा ही भूनना है। अब इसको निकाल के ठंडा करके पीस लेना है। गरम गरम में ही नहीं पीसना, नहीं तो धनिया फूटती नहीं है। अब सौंफ और थोड़ी सी कलौंजी ले लिया, इसको भी हल्का सा ही भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। ये एक किलो की दाल का हमने मसाला पीसा है, एक किलो मूंग की दाल है। अब इसको सिलबट्टे पे पीस लेना है। तीखा अपने हिसाब से डलवा सकते हैं, बहुत ज़्यादा तीखा नहीं बनाते हैं क्योंकि कुछ लोगों को तीखा नहीं पसंद होता है, क्योंकि सब्जी में भी मसाला पड़ता है तो तीखी हो जाती है सब्जी, इसलिए वैसे ही मसाला डालते हैं। हम लोगों की तरफ थोड़ा सा तीखा कम खाया जाता है, जहाँ खाया जाता है उनको तीखा बहुत पसंद आता है। हम लोगों को तीखा थोड़ा सा कम अच्छा लगता है। आप लोग चाहें तो मिर्ची भी डलवा सकते हैं ज़्यादा। अच्छे से मसाला पीस लेना है बढ़िया सा महीन, बहुत महीन नहीं करना, थोड़ा सा दरदरा ही रखना है, जिससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बिल्कुल घर का ही जैसे लगता है। आप लोग भी आर्डर का मौका दीजिए, आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, ये पूरा भरोसा है हमको, क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे हैं, तभी वीडियो देखते हैं और आर्डर देते हैं और हमको बहुत अच्छा लगता है।
ऐसे बात करते हैं कि जैसे हम घर के हैं, बहुत अच्छा लगता है। कुछ दीदी तो ऐसे बात करती हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि हम सामान पहले भेज देते हैं, उसके बाद ही पैसा लेते हैं। हमेशा विश्वास पे काम करते हैं, कभी भी हम पैसा पहले किसी से नहीं लेते हैं। पहले सामान भेज देते हैं और सभी लोग बहुत ईमानदारी से पैसा दे देते हैं, तो वही चीज़ें हमको बहुत अच्छी लगती हैं, क्योंकि ईमानदारी से काम करो तो अच्छा लगता है और किसी के लिए काम करो तो और भी अच्छा लगता है। देखिए बढ़िया सा फेंट लेना है। अब इसको पाइपिंग बैग में भर के बढ़िया से छोटी छोटी बना लेना है, क्योंकि हाथ से बनाने में बहुत टाइम लगता है, पाइपिंग बैग से थोड़ा सा जल्दी हो जाता है। मेहनत तो इसमें भी है, किसी काम को भी करिए तो मेहनत तो लगती है, बिना मेहनत के दुनिया में कुछ भी नहीं मिलता है। कोई कुछ नहीं करता है बिना मेहनत का, कोई भी बिना मेहनत का कुछ नहीं करता है किसी के लिए, और किसी के लिए करना भी नहीं चाहता, क्योंकि हराम का जिसको लग जाती है फिर उसकी आदत हो जाती है। इसलिए मेहनत बहुत ज़रूरी रहता है और ईमानदारी से मेहनत करेंगे तो बहुत अच्छा लगता है और भगवान को भी अच्छा लगता है, क्योंकि जब ईमानदारी से काम करेंगे तो ऊपर वाला भी साथ देता है और सभी कोई साथ देता है, तो अच्छा लगता है। देखिए बढ़िया बढ़िया सी सूख गई हैं, क्योंकि हम एक दिन की क्लिप नहीं ले पाए थे, भूल गए थे पूरी वीडियो लेने को, लेकिन सूख गई हैं। धूप बहुत अच्छी थी, देखिए कितनी बढ़िया से सूख गई। इनको स्टोर करके रख सकते हैं, बहुत टेस्टी इसकी सब्ज़ी लगती है। आप लोग आर्डर दे सकते हैं।